मैं एक आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, क्या आप अपनी ज़िंदगी से खुश हो? ये क्वेश्चन आपको बहुत बार सुनने को मिलेगा इस मूवी के अंदर और हर कैरेक्टर जो इम्पोर्टेंट है लिटरली ये क्वेश्चन पूछता है और इससे कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस होता है इस मूवी के अंदर। Doctor Strange in the Multiverse of Madness, अगर मेरे को इस मूवी का टाइटल देना होता तो मैं लिखता Doctor Strange and Wanda Madness. तो उसी के साथ मेरा नाम विशाल, आपका स्वागत है अपने YouTube channel SuperHero ERA. आज हम बात करने वाले हैं Doctor Strange in the Multiverse of Madness की रिव्यू। तो बिना किसी का भी टाइम बर्बाद करते हुए और एक्सपेक्टेशन को अपनी औकात के अंदर रखते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Doctor Strange and Wanda Madness ये मूवी ऑलमोस्ट दो घंटा छः मिनट लंबी है, जहाँ पे एंड में हमें 10 से 15 मिनट का नाम और क्रेडिट देखने को मिलता है। तो ये मूवी दो घंटे से भी छोटा है। क्या ये इनफ टाइमिंग है? एक्चुअली मूवी के लिए ये इनफ टाइमिंग होता है। दो घंटा बहुत ज़्यादा टाइम होता है किसी भी फ़ैन को कोई सी मूवी प्रोवाइड करने के लिए। बट अगर हम बात करें स्पेसिफिकली मार्वल की, तो येस ये बहुत कम टाइम होता है, because Marvel अपनी मूवी के अंदर सिर्फ एक चीज़ नहीं करता, वो तीन से चार चीज़ लेके चलता है। पहला है पास्ट की स्टोरी, दूसरा है प्रेजेंट में जो मूवी के अंदर चल रहा है, तीसरा आने वाले फ्यूचर की अपकमिंग मूवी की नींव इसी मूवी में बैठा देना। तो मार्वल को ये सारी चीज़ें करनी होती है एक मूवी के अंदर, और उस मूवी के अंदर दो घंटे के अंदर ये सब चीज़ें प्रोवाइड करना सॉर्ट ऑफ लाइक इम्पॉसिबल। और वही इस मूवी के अंदर हमें क्लियरली देखने को मिलता है। इस मूवी की स्टार्टिंग बहुत ज़्यादा औसम है, लिटरली आपको मजा आएगा और आपकी एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा हाई लेवल पे पहुंच जाएगी। जब वांडा दिखती है या अमेरिका चावेज दिखती है या इवन डॉक्टर स्ट्रेंज दिखता है, डॉक्टर स्ट्रेंज का मल्टीपल वेरिएंट देखने को मिलता है, तब हमारी एक्सपेक्टेशन नेक्स्ट लेवल पे चली जाती है। लिटरली ये मूवी आने वाला मार्वल का फ्यूचर चेंज करने वाली है। इस मूवी के अंदर ऐसे ऐसे हमें एक्सपेरिमेंट देखने को मिले हैं जो फैन एक्सपेक्टेड नहीं कर सकते थे मार्वल या डिज्नी की तरफ से। इसमें लिटरली पीजी थर्टीन प्लस से हमें चीज़ें देखने को मिली है जो बहुत ज़्यादा शॉकिंग मूवमेंट होता है मूवी के अंदर। और उसी के साथ ये चीज़ हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते थे मार्वल की मूवी के साथ, बट मार्वल अपने आप को चेंज कर रहा है, because जो मार्वल नहीं कर रहा उधर ही डीसी करके पैसा छाप रहा है और मार्वल को हर जगह अपने पैर पसारने हैं। और ये परफेक्ट स्ट्रेटेजी है किसी भी फैन की डिमांड को फुलफिल करने के लिए, because fan सब चाहते हैं उनको सारी चीज़ें देखने को मिले, आर एटी से चीज़ लेके उसको लव ट्रायंगल भी देखने को मिले। और जब मार्वल ये सब प्रोवाइड करवा देगा तो मार्वल टॉप पे ही रहने वाला है, अभी भी है पर, पर उसको टॉप पे बने रहने के लिए ऐसी चीज़ें करनी होगी जो वो अभी कर रहा है इस मूवी के साथ। Doctor Strange and Wanda Madness ये एक नंबर की मूवी है जो मार्वल ने दिया है, बट बेस्ट नहीं है। इस मूवी के अंदर सबसे अच्छा काम कास्ट ने करा है और डायरेक्टर की डायरेक्शन आपको परफेक्ट देखने को मिलेगी। बट इस मूवी में जो डायरेक्टर चेंज हुआ है हमें साफ देखने को मिल सकता है। उसी के साथ जो मेजरली मूवी में सीन कट हुए हैं और इस मूवी को और छोटी बनाई गई है तो हमें देखने को साफ साफ मिल जाता है कि मूवी खत्म हो गई होती है, बट हमें लगता है कि और हमें देखना है। डॉक्टर स्ट्रेंज की पहली मूवी को डायरेक्शन ने डायरेक्ट करी थी और ये मूवी सैम रैमी ने डायरेक्ट करी, डायरेक्शन में कोई कमी है, दोनों ने अपनी तरफ से बेस्ट दिया है। और जो राइटर की बात करें उसने भी अपना बेस्ट लिखा है। बट यहाँ पे जो मेजर चीज़ देखने को मिलती है, अननेसेसरी कट मारे गए हैं मूवी के अंदर, जो चीज़ बहुत ज़्यादा इस मूवी को वियर्ड बनाती है। अगर आप देखोगे इस मूवी का विलन और हीरो कोई नहीं है, बट जो मेजर विलन है वो डार्क होल्ड है और वही चीज़ इसमें ज़्यादातर काम करती है। ऑलमोस्ट जो हमारी फ़ैन थ्योरी थी इसको लेके सही हुई है और जो हमने एक्स्ट्रा बनाई थी वो इसमें देखने को नहीं मिलती है। इस मूवी से जितना ज़्यादा आप एक्सपेक्टेशन कम करोगे वो उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा होगी, because ये मूवी आपको डिसअपॉइंट करेगी। इसलिए नहीं कि ये मूवी अच्छी नहीं है, नो डाउट ये मूवी अच्छी है, बट हमें जो मार्वल की तरफ से कंटेंट की आदत लग गई है उसके साथ ये जस्टिस नहीं करती है। और मैं डिसअपॉइंट इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें मल्टीवर्स का नाम है, तो हमने मल्टीवर्स को बहुत ज़्यादा ही बड़ा समझ लिया है, मार्वल के नज़र में उतना बड़ा भी नहीं है। और बात रही एक्समैन की तो आप भूल ही जाओ, और हमारा इल्यूमिनाटी की वो ऑन the spot मरे ही जाएंगे, और वो भी इसीलिए है because shocking moment आपको प्रोवाइड करे और आपके मुंह से थोड़ी बहुत चीखें निकले, तो इसीलिए बस वो है। और इल्यूमिनाटी की पावर इतनी ज़्यादा होने के बाद भी लिटरली वो एक चींटी बराबर है मार्वल के आगे। तो मार्वल ने ये चीज़ करके इनकी पावर के साथ अनजस्टिस करा है लिटरली। और उसी के साथ इस मूवी की एंडिंग थोड़ी ज़्यादा लो हमें देखने को मिलेगी। जब आप देखोगे तो हाँ कहेंगे इतनी जल्दी विलन हार गया, आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा इसको डाइजेस्ट करने में। तो आप इस मूवी से ये एक्सपेक्ट करके चलो। और उसी के साथ जब मैंने वैनम 2 देखी थी तो मेरी एक्सपेक्टेशन लिटरली माइनस में थी, जीरो भी नहीं थी, माइनस में थी। मैंने कहा जो दिखा देगा वो मेरे को पसंद आएगा, और लिटरली वैनम 2 हमें मेरे को अच्छी लगी थी। बट अगर बात करें Doctor Strange and Wanda Madness की, तो इसकी एक्सपेक्टेशन हमने बहुत मानी थी। टॉम क्रूज दिखेगा, उसके साथ अदर चीज़ें दिखेगी, डेडपूल दिखेगा, अलग एलिमेंट दिखेगा, अलग अलग चीज़ें दिखेगी, अलग कैरेक्टर्स दिखेंगे, कास्ट दिखेंगे, मेजर मेजर डिटेल्स दिखेगी और ज़्यादा अवेंजर्स के कैरेक्टर दिखेंगे, बहुत सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेगी। बट इस मूवी की स्टोरी लाइन लिटरली वीक है। वो इसीलिए नहीं कि ये मूवी लिटरली वीक है, because इसलिए हमारी एक्सपेक्टेशन बहुत ही ज़्यादा थी इस मूवी से। और इसी के साथ अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ, मैंने ये मूवी फोर डी एक्स में देखी है और स्पाइडरमैन नो वे होम भी फोर डी एक्स में ही देखी थी। और इन दोनों चीज़ों में जो मेन डिफरेंस हमें देखने को मिला है कि स्पाइडरमैन नो वे होम के अंदर हमारा गला सूख जाता है पर चीखें बंद नहीं होती और पूरे हॉल के मेंबर चीख रहे होते हैं हर दो मिनट के बाद। बट अगर बात करें डॉक्टर स्ट्रेंज की तो चीखें निकलती है, I think so मेरी ज़्यादातर गूंज रही होगी। और उसके बाद पूरी मूवी में ज़्यादातर लोग चीखे ही नहीं, क्योंकि ज़्यादा शॉकिंग मूवमेंट था बट एक्साइटिंग वाला शॉकिंग मूवमेंट नहीं था। तो ये मेजर डिफरेंस हमें देखने को मिला। तो उसी के साथ देखो जो होता है अच्छे के लिए होता है। हमें मूवी देखने को मिली है बहुत लंबे समय के बाद और इसके अंदर हमें लिटरली मार्वल फ्यूचर की तरफ हिंट दे रहा है कि फ्यूचर में हमें बहुत कुछ दिखने को मिलने वाला है। लिटरली मार्वल अपने कंटेंट को शिफ्ट कर रहा है, जो सॉफ्ट हार्डेड हमें चीज़ें देखने को मिलती थी अब लिटरली हमें ब्रूटल चीज़ें देखने को मिलेगी, जो सॉर्ट ऑफ हिंट देगा आर रेटेड टाइप की, जो फ्यूचर में जाके हमें डेडपूल मूवी देखने को मिलेगी। इन सारे मूवियों का थोड़े थोड़े स्टेप लेके और वो मूवी पॉसिबल बनेगी। और मेरी तरफ से डॉक्टर स्ट्रेंज ये मूवी अच्छी थी और लिटरली वन टाइम वॉच थी, एक से ज़्यादा बार देखने का आपको कोई सेंस नहीं इस मूवी का। तो अगर आप वन टाइम देख रहे हो आपको लिटरली पसंद आएगी मूवी, आपकी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा हाई है तो उसको लो कर लो और मूवी अच्छी लगने वाली है आपको, बट आपको सेकंड टाइम मूवी देखने का मन नहीं करेगा। और हाँ, ऑलमोस्ट मार्वल की मूवी वन टाइम वॉच होती है, बस कुछ मूवी छोड़ के जो हमारी लिटरली एक्सपेक्टेशन से भी आगे निकल जाती है। उसी के साथ मूवी खत्म होने के बाद हमें दो पोस्ट क्रेडिट सीन देखने को मिलता है। एक पोस्ट क्रेडिट सीन बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आने वाले फ्यूचर की डॉक्टर स्ट्रेंज के बारे में बताने वाला है कि वो कहाँ एडवेंचर में बिजी होगा या वो क्या कर रहा होगा, और बहुत इंटरेस्टिंग है, आपको वो देखना चाहिए। Second sort of type comedy है, अगर आप वो ना भी देखो तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, पर अगर आप इतना वेट कराए तो वो भी देख के ही निकलना। उसी के साथ इस doctor strange multiverse of madness के अंदर सारी फैन थ्योरी हमारी सफल हो गई है। जितने भी हमने इस चैनल में आपको शॉर्ट के थ्रू या मेन वीडियो के थ्रू प्रोवाइड करा है, सारी की सारी हंड्रेड परसेंट अप्रूवल के साथ सारी फैन थ्योरी सही निकली है। बस कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हमें देखने को नहीं मिली जो हमने एक्सपेक्ट करी थी, तो कोई बात नहीं, आने वाली मूवी में तो कम से कम देखने को मिलेगा एटलीस्ट कुछ अच्छा। फिर उसके बाद हमें आठ जुलाई को Thor and love and thunder देखने को मिलेगा, और उससे पहले बहुत सारे शोज भी आ रहे हैं डिज्नी प्लस और हमारे अमेजोन प्राइम पे, तो कंटेंट बहुत सारा आ रहा है मार्वल, डीसी, अमेजोन की तरफ से या किसी और स्टूडियो की तरफ से। तो इसी के साथ हम इस वीडियो के साथ अलविदा लेंगे। आज हमने आपको रिव्यू करी Doctor Strange and Wanda Madness movie को लेके, तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। हम मिलते हैं आपके साथ एक कल नई वीडियो के साथ, एक नया सुपर हीरो कंटेंट के साथ, एक नया दिन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।